आज जो चीज हम स्टडी करेंगे वो है addition and subtraction of vectors, यानी कि जैसे नंबर्स आपस में ऐड होते हैं, वेक्टर्स को हम कैसे ऐड या आपस में एक दूसरे में सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो ये addition and subtraction of vectors को समझने के लिए जरूरी है कि सबसे पहले आपको ये पता हो कि वेक्टर क्या होते हैं। Physics में आपके पास कोई भी वेक्टर क्वांटिटी जो है ना वो डिस्क्राइब की जाती है उसके मैग्नीट्यूड से और उसकी डायरेक्शन से। मैग्नीट्यूड से मुराद कि वो चीज़ कितनी ज़्यादा है या कितनी कम है, और डायरेक्शन से मतलब यहाँ पर यह है कि वो जो मिकदार है उस चीज़ की वो किस खास सिमत पर है। जैसे कि आपके पास एक ये डब्बा है, अब डब्बे के ऊपर आप फोर्स लगाएं तो फोर्स या तो आप दाएं जानिब लगा सकते हैं या बाएं जानिब या ऊपर या नीचे। तो जिस जानिब फोर्स आप लगा रहे हैं वो उसकी डायरेक्शन है, और कितनी ज्यादा लगा रहे हैं वो उसका क्या है, मैग्नीट्यूड है, या कितनी कम लगा रहे हैं वो भी क्या है, मैग्नीट्यूड में ही आता है। तो वेक्टर की बुनियादी तौर पर तीन चीजें होती हैं, जैसे कि यहाँ पर रिप्रेजेंट करने के लिए आप इसको यूं दिखाते हैं, एक तीर होता है आपके पास जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है, तो जहां से ये शुरू होता है उसको वेक्टर की टेल कहते हैं, जबकि जहां पर तीर पॉइंट कर रहा होता है, ये तीर का निशान, ये असल में वेक्टर की हेड होती है, और जितनी ये लंबाई होती है उसको वेक्टर का मैग्नीट्यूड कहते हैं, और जिस तरफ ये होगा असल में उसकी डायरेक्शन होगी ये। अब बात करते हैं addition and subtraction of vectors की, ठीक है। तो वो चीज मैं आपको दो वेक्टर्स को हम कैसे ऐड कर सकते हैं वो एक एनिमेशन से बताता हूं। ये एनिमेशन मैंने fed dot Colorado dot E D U की वेबसाइट से ली है, जिसमें आप मान लीजिए कि आपके पास एक ये वेक्टर है, ठीक है, जिसको ना मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर रखता हूँ ये, और उसको फिर ना सिर्फ एक्स एक्सिस यानी कि दाएं जानिब पॉइंट कर रहा हूँ, और ये जो वेक्टर की लंबाई है वो कितनी बन रही है, टेन ट्वेंटी सॉरी मैग्नीट्यूड है इसका। अब मैं एक और वेक्टर लेके आता हूँ, ठीक है, जो कि आपके पास मिसाल के तौर पर इस तरह का है, या चलें ये नीला वाला ही ले आता हूँ, ठीक है। अब आप ये देख रहे हैं कि आप इस वेक्टर को इसके इधर भी रख सकते हैं या फिर इधर भी रख सकते हैं, लेकिन Physics में कानून ये है कि आपने अगर इस वेक्टर को इस वेक्टर में ऐड करना है तो इसका जो हेड होगा ना, पहले वेक्टर का हेड, उसके ऊपर आपने दूसरे वेक्टर की टेल रखनी है। तो अब आपके पास जो इस वेक्टर को इस वेक्टर में जब आप ऐड करेंगे, यानी कि ये जो वेक्टर है ये असल में आपके पास v है, जबकि ये भी क्या है आपके पास v है। इस वेक्टर की लेंथ यानी कि मैग्नीट्यूड ज्यादा है, इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड कम है। तो अब आप ये चाहते हैं कि आप इन दो वेक्टर्स को ऐड करें और एक नया वेक्टर हासिल हो जो कि इन दोनों वेक्टर्स को मिला के मिले, टोटल वेक्टर हो वो। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ पर सम पर क्लिक करूंगा। अभी मैं आपको बताता हूँ कि सम आपने ड्रॉ कैसे करना है। तो ये जो एडिशन ऑफ वेक्टर्स मैं कर रहा हूँ ये by law of head to tail rule है, जिसमें आपका जो रिजल्टेंट वेक्टर है जो कि अभी एस है, उसका आपने क्या करना है कि जो उसकी टेल है ना उसको पहले वेक्टर की टेल के साथ मिलाना है। ये बात समझ आ गई आपको, ठीक है। और आपके पास जो दूसरा वेक्टर होगा ना उसका जो हेड है उसके साथ आपकी जो रिजल्टेंट है ना उसकी हेड मिलनी चाहिए।
तो ये जो एडिशन ऑफ वेक्टर्स है इसको हम कहते हैं addition of vectors by law of parallelogram, और सॉरी हेड टू टेल रूल। तो अब हेड टू टेल रूल को हम वर्ड्स में यूं पुट कर लेते हैं। ये तस्वीर आपके सामने ले आऊं जो जिन दो वेक्टर्स को मैंने ऐड किया था। तो हेड टू टेल रूल के मुताबिक सबसे पहला स्टेप ये है कि आपने क्या करना है, place the tail of second vector at the head of first vector, यानी कि ये जो सेकंड वेक्टर है आपके पास, इसकी जो टेल है वो पहले वेक्टर की हेड पे रखनी है। अब जो इस वेक्टर और इस वेक्टर का रिजल्टेंट होगा वो इस तरह से ड्रॉ होगा कि आपके पास the resultant vector is drawn from the tail of the first vector to the head of the last vector. इसको मैं करेक्ट कर भी कर देता हूँ आपके लिए, जैसे कि ये, इसका मतलब बेसिकली ये है कि आपका जो रिजल्टेंट वेक्टर होगा उसकी जो टेल होगी वो पहले वेक्टर की टेल से मिलेगी, जबकि जो उसका हेड होगा वो आखिरी वेक्टर के हेड से क्या करेगा, मिलेगा, जैसे कि यहाँ पर ये मिल रहा है। तो इस तरह से जो दो वेक्टर्स की या दो से ज़्यादा वेक्टर्स की एडिशन की जाती है उसको हम कहते हैं हेड टू टेल रूल। अब हम बात करते हैं कि दो से ज़्यादा अगर वेक्टर्स हों तो उनको कैसे ऐड करेंगे। तो तरीका इसका उसके लिए भी क्या होगा, हेड टू टेल रूल ही अप्लाई करेंगे। तो उस चीज़ को भी मैं आपको एक एनिमेशन से ही बताऊंगा। तो अब मान लीजिए कि मेरे पास ये तीन वेक्टर हैं, ठीक है, मैं उसको पहले को सीधा यूं रख लेता हूँ, ठीक है, दूसरा जो है उसको मैं यूं रख लेता हूँ, तीसरे की मैं थोड़ी सी डायरेक्शन को बदला देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर यूं। अब इसको मैं ग्राफ के ऊपर रखता हूँ, ठीक है, तो इस वेक्टर को मैंने यूं रख लिया इधर, ये वेक्टर, अब दूसरा वेक्टर है उसको मैंने इसमें ऐड करना है ना, तो आपने क्या करना है कि जो इसकी टेल है वो दूसरे की हेड पे आनी चाहिए, तो यहाँ पर मैंने रख दिए ये, ठीक है। अब आपने इसको इसमें भी तो ऐड करना है, तो ज़रूरी है कि जो इसकी टेल है हेड टू टेल रूल के मुताबिक वो दूसरे वेक्टर के हेड पर आए, तो ये यहाँ पर इसके हेड पर आ जाएगी, जैसे कि ये इधर आ गई। अब आप ये चाहते हैं कि आप रिजल्टेंट फाइंड करें तीन वेक्टर्स का, तो वो क्या होगा कि जो रिजल्टेंट की टेल होगी वो पहले की टेल से मिल रही होगी और जो रिजल्टेंट का हेड होगा वो आखिरी वेक्टर के हेड से मिल रहा होगा, जैसे कि यहाँ पर ये। तो इसको अगर मैं प्लेस करूँ तो इसकी जो टेल है वो मुझे इसकी टेल के साथ मिलानी पड़ेगी पहले वेक्टर की टेल के साथ, जबकि जो दूसरे वेक्टर, तीसरे वेक्टर का हेड है जो कि आखिरी वेक्टर है उसके हेड के साथ रिजल्टेंट का हेड मिलाना पड़ेगा। तो ये मेरा रिजल्टेंट वेक्टर है और ये सारा कुछ हासिल हुआ है किससे, हेड टू टेल रूल से। इसी तरह आपके पास तीन से ज़्यादा वेक्टर्स हों, चार हों, पाँच हों, छः हों, सात हों, आप यही तरीक़ेकार अपनाएंगे। अब बात करते हैं कि आप वेक्टर्स को सब्ट्रैक्ट कैसे कर सकते हैं। तो Subtraction ऑफ वेक्टर्स को भी समझने के लिए मैं आपको एक एनिमेशन दिखाता हूं। मान लीजिए कि आपके पास एक ये वेक्टर है जिसको मैं बिल्कुल दाएं जानिब पॉइंट कर देता हूं इस तरह से, ठीक है, और एक और वेक्टर है जो कि इसी तरह का है, बिल्कुल सेम वेक्टर है, ठीक है, लेकिन उसकी जो लेंथ है वो छोटी है। तो अब आपके पास, आप ये चाहते हैं कि इस वेक्टर को आप इसमें से क्या करें, सब्ट्रैक्ट करें। तो Subtraction के लिए भी आपको क्या करना पड़ेगा, head to tail rule follow करना पड़ेगा। लेकिन सब्ट्रैक्ट करने के लिए ज़रूरी है कि अभी ये वेक्टर v है और मैं ये जो वेक्टर है इसको नाम दे रहा हूँ v prime का।
तो अगर आपने इस वेक्टर को सब्ट्रैक्ट करना है इसमें से, तो ज़रूरी है कि जो इसकी जो डायरेक्शन अभी ये बताई गई है ना, इससे बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन होना चाहिए, जैसे कि यहाँ पर यूं मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है। तो हेड टू टेल रूल के मुताबिक आपका जो वेक्टर है उसकी डायरेक्शन को अगर आपने सब्ट्रैक्ट करना है तो उसकी डायरेक्शन को आपको ऑपोजिट करना पड़ेगा। जिस डायरेक्शन में पॉइंट कर रहा है, अगर वो दाएं जानिब पॉइंट कर रहा है तो आपका जो वेक्टर सब्ट्रैक्ट होने वाला है उसको बाएं जानिब पॉइंट करना पड़ेगा, और अगर वो ऊपर की जानिब पहले है तो आपको फिर जो वेक्टर है उसको नीचे की जानिब होना पड़ेगा अगर आपने उसको सब्ट्रैक्ट करना है, यानी कि डायरेक्शन उसकी रिवर्स करनी पड़ेगी। तो अब मैं क्या करता हूं कि मैं इस वेक्टर को यहाँ पर एक्स एक्सिस के ऊपर यहाँ पर रख देता हूं, ठीक है। तो ये इस तरफ पॉइंट कर रही है, तो पहला वेक्टर है। अब इस वेक्टर को सब्ट्रैक्ट करना है तो मुझे इसकी डायरेक्शन को क्या करना पड़ेगा, रिवर्स करना पड़ेगा, जैसे कि यहाँ पर मैंने कर दी, ठीक है। और अब मैं क्या करूंगा कि आपके पास जो, तो मैं ये करूंगा कि ये जो दूसरे वेक्टर की जो टेल है ना उसको पहले वेक्टर की हेड पे रख दूंगा। तो अब जब मैं हेड पे रखूंगा तो आपके पास ये आ जाएगा यहाँ पर यूं। तो अब मुझे क्या करना है कि मुझे रिजल्टेंट वेक्टर चाहिए। तो रिजल्टेंट वेक्टर क्या होगा कि जो पहले की टेल है उसके साथ रिजल्टेंट का टेल मिलेगा और जो दूसरे का हेड है उसके साथ रिजल्टेंट का हेड मिलेगा। तो यहाँ से जब मैं सम पे क्लिक करूंगा तो आप ये देखेंगे जो रिजल्टेंट वेक्टर है वो यहाँ पर ये है कि जो पहले की टेल से ये मिल रहा है, पहले की टेल से रिजल्टेंट का टेल मिल रहा है और दूसरे वेक्टर के हेड से रिजल्टेंट का हेड मिल रहा है। अब चूंकि ये जो वेक्टर दाएं जानिब था ना, ये वाला वेक्टर, इसकी लेंथ ज़्यादा थी यानी कि मैग्नीट्यूड ज़्यादा था, तो इस वजह से किस वेक्टर से, इस वेक्टर से, इसकी वजह से आपके पास जो रिजल्टेंट वेक्टर है उसका मैग्नीट्यूड दाएं जानिब है। अगर इसका मैग्नीट्यूड बड़ा होता है, ये जो बाएं जानिब वाला वेक्टर है जो कि जिसको आपने सब्ट्रैक्ट करना है, मिसाल दे रहा हूँ, मैं इसको बहुत बड़ा ड्रॉ कर देता हूँ यहाँ पर, ठीक है, थोड़ा और बड़ा कर लेता हूँ आपको बताने के लिए, सिर्फ समझाने के लिए, ठीक है। तो आप ये देख रहे हैं कि अब जो रिजल्टेंट वेक्टर है उसने अपनी डायरेक्शन को क्या कर लिया, बदल लिया। तो जिस तरफ मैग्नीट्यूड ज़्यादा होगा उस तरफ वो डायरेक्शन पॉइंट करेगी रिजल्टेंट वेक्टर की। तो आज हमने क्या सीखा कि हमने addition and subtraction of vectors को स्टडी किया।